हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं CGPDTM का जो मेंस का एग्ज़ाम हुआ है उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जा सकता है। तो जो मेरे हिसाब से जो मैंने पेपर दिया, मेरा ब्रांच सीएससी है, तो सीएससी में जो पहला पेपर हुआ था उसमें सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी जिन्होंने स्कोर किया होगा वो सेफ जोन में। सेकंड पेपर में पेपर कंपेरेटिवली ईजी था, चार पांच क्वेश्चन थे जो डूएबल थे, एक दो क्वेश्चन थे जो आउट ऑफ सिलेबस थे। तो फिर भी जनरल कैटेगरी की जो मैक्सिमम कट ऑफ जा सकती है सेकंड पेपर में 160 से 180 के बीच में रह सकती है, और पहले वाले पेपर में पैंसठ से 70 के बीच में रह सकती है। तो ओवरऑल अगर हम इसको टोटल करें तो कट ऑफ जो इसमें सीएससी में निकल कर आ सकती है एक, तो आप मतलब रेंज ले सकते हो। सीएससी का जो जनरल का कट ऑफ रहेगा 220 से 225 से ज़्यादा नहीं जाएगा। मैंने पिछली बार प्री का भी कट ऑफ बनाया था तो एकदम एग्जैक्ट मेरा मैच कर गया था। मैंने बोला था कि ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा, पैंसठ से 70 के बीच में जाएगा, और मैंने देखा कि सीएससी वालों में 55-60 नंबर पर भी प्री क्लियर हो गया था, और ऐसे इसी में भी हुआ था। लेकिन बहुत सारे यूट्यूबर कट ऑफ बता रहे थे कि 90 जाएगा, 100 जाएगा, 110 जाएगा, ऐसा कुछ नहीं हुआ, उनको कुछ नहीं आता और उनको कोई एनालिसिस करने नहीं तो, तो उन पर भरोसा मत करो। और जो मैं ये बता रहा हूँ कट ऑफ, ये मैक्सिमम कट ऑफ है, कट ऑफ देख लेना, इससे कम ही रहेगी क्योंकि पेपर इतना भी वो वैसे नहीं था, उसमें ऑप्शंस नहीं थे ट्रू फॉल्स में, उसमें फिल इन द ब्लैंक्स आया था, सिर्फ चार पांच क्वेश्चन थे जो मैचिंग टाइम टाइप के थे, आसान थे। और मैकेनिकल का अब बात करते हैं मैकेनिकल की, तो मैकेनिकल का पेपर बहुत आसान था शायद, ऐसा मैंने सुना, मैंने तो दिया नहीं लेकिन मैंने सुना, तो उसमें काफ़ी कंपटीशन है, ठीक है, तो उसका कट ऑफ हाई ही जाएगा। सीएससी का कम जाता है लेकिन मैकेनिकल का हाई जाएगा क्योंकि उसमें ईएससी वगैरह का पेपर होता है, सीएससी में ईएससी वगैरह का पेपर नहीं होता, तो बच्चों को उतना प्रैक्टिस नहीं है लिखने की। लेकिन मैकेनिकल में पेपर भी थोड़ा आसान आ गया था और कंपटीशन भी है, तो कट ऑफ हाई ही जाएगा। अगर तो मैंने ये मैक्सिमम लिया, लेकिन इससे भी ज़्यादा जा सकता है। मैकेनिकल का तो मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन सीएससी का मैं श्योर हूँ। और ईसी का जो ईसी का कट ऑफ है उसका पेपर टफ आया था सेकंड पेपर, ऐसा मैंने पूछने पे पता लगा, तो उसमें शायद कट ऑफ कम जाएगी। और कंपटीशन भी उतना खासा अब नहीं रह नहीं गया है ईसी में, क्योंकि ईसी के बहुत सारे बच्चे आईटी सेक्टर में ऑलरेडी चले गए हैं। बाईस दो हज़ार बाईस तेईस में जब आईटी बूम आया था तो, तो ईसी में कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाएगी, क्योंकि आपने प्रीलिम्स में देख लिया था कि इसी कट ऑफ ज़्यादा नहीं की थी। और ईसी में जो है पेपर भी आउट ऑफ सिलेबस था कुछ क्वेश्चन, तो कट ऑफ कम ही रहेगी। सीएससी से भी कम कट ऑफ ईसी की जा सकती है। तो वेट करो रिजल्ट का, और अगर आप ओबीसी हो तो कट ऑफ इससे कम रहेगी, लेकिन जनरल कैटेगरी की कट ऑफ इसी के बीच में लाई करेगी। Okay bye.